पाकिस्तान दुरिया में एक ऐसा देश है जो शायद इतना जादा कन्फियूज है कि उसे समझ में नहीं आ रहा क्या करें तो करें क्या खास तोर पर भारत के साथ रिष्टों को लेकर अभी कुछ दिन पहले ही पाकिस्तान के प्रधान मंत्री शहवाज शरीप ने भारत से ब बाचीत के लिए तयार है हला कि शहवाज शरीप को अभी बयान राजनाज सिंग के उस बयान के बाद आया था जब राजनाज सिंग ने साफ कर दिया था कि भारत कभी भी लोसी को पार कर सकता है 1999 में हमने लोसी को पार नहीं किया हाला कि हम कर सकते थे लेकिन इसका मतलब य यह नहीं कि आज हम L.O.C. को पार नहीं करेंगे शेवास शरीफ के उस बयान को राजनाज सिंग के उस बयान के साथ जोड़ कर देखा गया इसे माना गया कि पाकिस्तान शायद सहमा हुआ है और अब 5 अगस 2023 को हिना रब्बानी खार का बयाना आया पाकिस्तानी सरकार में मंत्री है तारीक इसलिए एहम है क्योंकि 5 अगस 2019 को आज से ठीक 4 साल पहले भारत ने जम्मू कश्मीर से धारा 370 को हटा लिया था 370 को हटाने के बाद जिस देश को सबसे जादा तिल मिलहाट हुई तो पाकिस्तान था इस मौके पर हिना रबानिखार का बयान आया है क्या कुछ कहा है वो बताते हैं आपको दुस्तर पाकिस्तानी विदेश राज्य मंत्री हिना रबानि खार ने हाली में पाकिस्तान की जर्नलिस्ट मुरिज़ा जहागीर को एक इंटर्विव दिया है उन्होंने इंटर्व्यू के दरान आर्टिकल 370 को लेकर बयान दिया हिनारबानी खार ने कहा कि जब तक भारत जमू कश्मीर से आर्टिकल 370 को बाहल नहीं करता है तब तक हमारी उनसे किसी भी मुद्दे पर बात नहीं हो सकती है लेकिन अब हिनारबानी खार के इस बयान को पाकिस्तान की ही दोहरी मांसिक्ता के साथ देखा जा रहा है क्योंकि शहवाज शरीप ने भारत से बातचीत करने की पेचकश की थी लेकिं शेहवास के उस बयान के बाद में अब हिनारबानिखार का ये कहना कि धारा 370 को जब तक बाहल नहीं के जाता है तब तक पाकिस्तान भारत से बात नहीं करेगा ये अपने आप में पाकिस्तान को एक्सपोज करने के लिए काफी है क्योंकि अगर हिनारबा निखार को अभी भी लगता है कि भारत धारा 370 को जम्मु कश्वीर दुवारा से बाहल करेगा तो ये उनका सिर्फ एक सपना ही हो सकता है और इस सपने से जितनी जल्दी वो जाग जाएं उतना ही अच्छा क्योंकि शेवास के बयान से ही पाकिस्तान की उस्तिती साप हो गई थी इसमनों ने कहा था कि पिछले 75 सालों से युद्द लड़ लड़कर हम कंगाल हो गए हैं हमारी आर्थिक इस्तिती बेहत खराब हो गई है और जो नैच्छरल रिसोर्सिस हैं उनका हम किस तरीके से उनको एक्स्पोर किया जाए वो हम नहीं कर पा रहे हैं तो ये बात शेवाज शरीप ने खुद मानी थी लेकिन अब उन्हीं के सरकार में मंत्री उन्हें लगता है कि भारत में 70 दुबारा से बाहल करेगा और पाकिस्तान भारत से बात करेगा फिलाल इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी क्या रहा है जो पिर आज मीचे कर कॉमेंट सेक्शन में उससे आप जरूर लिखे लिए नहींवारे